Sowing is an important part of crop production. आज हम क्लास एट का चैप्टर नंबर वन पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे sowing. इससे पहले वाले टॉपिक्स पहले वाले वीडियोज में कवर कर लिए हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप पहले वाले सभी टॉपिक्स देख सकते हैं। हमने पढ़ा है कि जो सीड्स हैं उनको उगाने के लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ की जाती हैं, तो उसमें सीड्स को बोने से पहले एक्टिविटी जो हमने पहले पढ़ लिए हैं, अब हम sowing पढ़ेंगे। बीज को बोना, बीज जो होते हैं उनको बोना sowing कहलाता है। Sowing is an important part of crop production, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। बीजों को बोने से पहले हम देखेंगे कि जो सीड्स हैं उनकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और वो क्लीन होने चाहिए और हेल्दी होने चाहिए। उन बीजों को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इनसे क्या होता है, जब हार्वेस्टिंग के बाद जो सीड्स मिलते हैं वो भी हेल्दी मिलते हैं। सीड्स हैं उनका सिलेक्शन कैसे करते हैं, पहले देखते हैं कि उसकी मदर एक बार पानी में कुछ सीड्स को डाल देती है और उसमें से कुछ सीड्स जो लाइटर होते हैं वो ऊपर तैरते रहते हैं और जो हैवियर सीड्स होते हैं वो डूब जाते हैं। कुछ सीड्स लाइटर क्यों होते हैं? क्योंकि वो डैमेज्ड होते हैं, उनमें कीड़े लग जाते हैं और उनको अंदर से होलो कर देते हैं, खोखला कर देते हैं, उससे वो लाइटर हो जाते हैं और वो पानी में तैरते हैं। हमने पढ़ा है जो लाइटर पार्टिकल्स होते हैं वो पानी के ऊपर तैरते हैं और जो हैवियर सीड्स होते हैं वो नीचे डूब जाते हैं, नीचे सिंक हो जाते हैं। This is a good method for separating good healthy seeds from the damaged one. Before sowing, one of the important task is to know about the tools used for sowing. Seeds को sowing के लिए कौन-कौन से टूल्स का यूज किया जाता है, तो ये है एक तो ट्रेडिशनल टूल है, बहुत पहले से इसका यूज किया जाता है। इसमें क्या करते हैं, प्लो के साथ ऐसी कीप जो होती है वो लगे, लगा दी जाती है और इस कीप में सीड्स को डाला जाता है। जैसे जैसे ये प्लोइंग होती जाती है ऐसे आगे बढ़ते जाते हैं, तो ये एक एक दो दो सीड्स इसमें डालते जाते हैं और वो सीड्स भी इसके साथ साथ डालते रहते हैं और sowing हो जाती है। The seeds are filled into funnel. अब देखिए इसमें एक पाइप लगा रखा है, अब हम टू और थ्री पाइप्स देख लेते हैं। ये देखिए इसमें sowing में क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ एक पाइप लगा है इसमें, और इसमें एक दो तीन चार पाँच पाइप लगे हैं ऐसे। यहाँ से सीड्स डाले जाते हैं और एक इससे निकलते हैं, इससे निकलते जाते हैं, इससे निकलते जाते हैं। जैसे ये प्लोइंग होती जाती है ये सीड्स भी उसमें गिरते रहते हैं इस टाइप से। ये वन टू थ्री फोर ये पाइप्स लगा रखे हैं, यहाँ पर ये सीड्स गिरते चले जाते हैं। इस टाइप से इसको बांधा जाता है। ये sowing का एक ट्रेडिशनल तरीका जो काफ़ी पहले से चला आ रहा है।
इसके बाद ये है Seed Drill. ये ट्रैक्टर के पीछे जोड़ा जाता है, काफ़ी यूज़ किया जाता है, इसको भी हम देख लेते हैं। ये Seed Drill है, इसमें इस वाले पार्ट में, इस वाले में सीड्स डाले जाते हैं, या ऊपर कवर होता है, इसको हटाकर इसमें सीड्स डाल दिए जाते हैं और यहाँ पर पाइप जुड़े होते हैं, ये पाइप यहाँ जुड़े होते हैं, जितने भी लो टाइप के इसमें यहाँ पर जुड़े होते हैं ये पाइप सब में। जैसे जैसे ट्रैक्टर आगे बढ़ता है इसमें सीड्स गिरते चले जाते हैं, इसको बोलते हैं Seed Drill. ये मेथड काफ़ी मॉडर्न है, आजकल ये वाला मेथड यूज किया जाता है। इसमें यहाँ पर जो Seed Drill है ये यहाँ पर इसमें इस टाइप का भी आता है। ये डिस्क सॉइल को काटती जाती हैं, पीछे पाइप लगा होता है तो इसमें भी सीड्स हैं वो गिरते रहते हैं। ये देखिए इसमें भी पाइप लगे होते हैं, ये यहाँ से सॉइल को काटा जाता है और ये आगे बढ़ते रहते हैं और पीछे पीछे इसमें सीड्स गिरते जाते हैं। तो यह seed drill. This sows the seeds uniformly at equal distance and depth. It ensures that seeds get covered by the soil after sowing. Protects seeds from being eaten by birds. आगे बढ़ता जाता है, ये सीड्स हैं उसके ऊपर मिट्टी गिरती जाती है और सीड्स को फिर बर्ड्स नहीं खाते और बर्ड्स से ये बच जाते हैं। Sowing by using a seed drill saves time and labour. और इससे एक साथ काफ़ी सारे बीज बोए जाते हैं तो इससे टाइम और लेबर काफ़ी बच जाती है। वो जो देखता है कि उस कुछ प्लांट्स जो है वो नर्सरी में उगाए जाते पहले और बाद में उनको खेतों में उगाया जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पैडी प्लांट्स हैं जैसे वो मानसून से पहले उगा दिए जाते हैं नर्सरी में। नर्सरी में थोड़े से स्मॉलर एरिया में प्लांट्स उगा दिए जाते हैं और उसमें फिर पानी देना इजी होता है। फिर जब वो थोड़े से बड़े हो जाते हैं और मानसून आ जाता है तो खेतों में बारिश से पानी भर जाता है, तो उसमें फिर ये नर्सरी से उठाकर उनमें फिर लगा दिए जाते हैं फील्ड्स में, तो इससे काफ़ी पानी बच जाता है। Appropriate distance between the seeds is necessary. Plants या सीड्स के बीच में नेसेसरी डिस्टेंस होना चाहिए, क्योंकि अगर इकट्ठे हो जाएंगे, मान लो जैसे ये प्लांट है ऐसे एक जगह काफ़ी सारे लगा देंगे तो इनको जो इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं, मिनरल्स हैं, वो सॉइल से नहीं मिल पाएंगे और ये कमज़ोर रह जाएंगे। This allows plants to get sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. At times a few plants may have to be removed to prevent overcrowding. कई बार जब एक ही जगह बहुत सारे प्लांट्स होते हैं तो इनमें से कुछ प्लांट्स निकाल कर दूसरी जगह उगा दिए जाते हैं। इससे उनको सफिशिएंट सनलाइट मिल जाती है, न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं और वाटर भी मिल जाते हैं, इनकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है। ये क्वेश्चन है, why is paddy first grown in a nursery? Rice is grown first in nursery and then transplanted to the main field. It is done because it is easy to irrigate a small area. जो राइस होते हैं पहले नर्सरी में स्मॉलर एरिया में उगाए जाते हैं ऐसे, फिर उनको इरिगेशन करने में ईजी होता है। The seeds are usually sown much before monsoon. Monsoon से पहले ही उगाए जाते हैं और जब मानसून आता है और खूब सारा पानी इजीली मिल जाता है, then can be use for watering the transplanted crop in fields and main field is puddled just before transplanting. जब मानसून आता है तो उससे उसको बहुत सारा वाटर मिल जाता है, तो ये ये जो प्लांट्स हैं इनको फील्ड्स में ट्रांसप्लांट किया जाता है। ट्रांसप्लांटिंग मीन्स इस नर्सरी से प्लांट्स को फील्ड में उगाना, मतलब एक जगह से दूसरी जगह से जगह पर उगाना, उसको बोलते हैं ट्रांसप्लांट। और ट्रांसप्लांट करने से पहले जो मेन फील्ड है उसको अच्छे से सही किया जाता है, प्लेन किया जाता है कि ज़्यादा बारिश से गड्ढे ना बन गए हों, तो उसको बोलते हैं पडल्ड। यहाँ तक आपको टॉपिक समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया है तो please subscribe my channel, share to your friends and like. कुछ समझ नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। Thanks for watching.